आज लंच में बनाया था बहुत ही स्पेशल खाना जो कि है बिहार का फेमस Litti chokha. एकदम ऑथेंटिक Bihari litti chokha की रेसिपी है ये। Hello everyone, welcome to my channel Justanotherfoodiegirl. तो चलिए Litti chokha बना के रेडी करते हैं और इसे इंजॉय करते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें। Litti के लिए हम सबसे पहले आटा लगा के रेडी करेंगे और इसे बनाना बहुत ही इजी है और मेहनत तो बिल्कुल भी नहीं लगती है। आप खुद ही देखोगे तो यहाँ पे इस बाउल से मैंने तीन बोल आटा ले लिया है। यहाँ पे गेहूं का आटा ही हमें यूज़ करना है। अभी हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। एक बड़ा चम्मच यहाँ पे घी डाल देंगे। आप चाहो तो ऑयल भी डाल सकते हो, लेकिन इसकी जो Litti वाली जो खस्तापन होती है ना वो घी से ही आती है, जैसे कचौड़ी में होती है। तो हम समोसा का आटा लगाते हैं तो रिफाइंड ऑयल यूज़ करते हैं, लेकिन कचौड़ी का लगाते हैं तो घी यूज़ करते हैं। सेम वैसे ही है। तो यहाँ पे हम चम्मच से बिल्कुल अच्छे से घी निकाल लेंगे, थोड़ा भी वेस्ट नहीं करना है। सभी चीज़ों को हम यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम यहाँ पे इसका डो लगा लेंगे। जो तो इसका जो आप डो लगाएं ना वो सेमी सॉफ्ट टाइप का ही होना चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा जैसे हम रोटी के लिए सॉफ्ट लगाते हैं ना उतना सॉफ्ट नहीं, उससे थोड़ा सख्त होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पे मैंने डो बना के रेडी कर लिया है। तो अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और प्रिपरेशन करते हैं अपने Litti की जो स्टफिंग है ना, सत्तू वाली एकदम टेम्पटिंग सी टेस्टी सी उसकी। तो इसे हम कवर करके साइड में रख देते हैं। तो अभी हमें सबसे पहले सत्तू चाहिए होगा। तो जिस बाउल से मैंने आटा लिया था ना उसी बाउल से यहाँ पे मैं दो बाउल सत्तू ले ले रही हूँ। अभी हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। हमने आटा में भी नमक डाला है तो आप उसी के हिसाब से डालें। एक मीडियम साइज़ का प्याज है, इसे हमने यहाँ पे फाइनली चॉप कर लिया है, वो डाल देंगे। दो हरी मिर्च को कट करके डाल देंगे। यहाँ पे आप तीखा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। थोड़े से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ती डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे। तो अजवाइन को हम पहले हाथ पे रब कर लेंगे और उसके बाद डालेंगे। उससे क्या होता है ना कि इसका जो तीखापन कड़वापन होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पे अचार का मसाला डाल देंगे। तो आप किसी भी अचार का मसाला डाल सकते हो, बस वो घर का बना हुआ होना चाहिए, उससे ही इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और जो ऑथेंटिक Litti बनती है ना बिहारी, उसमें तो ये डलता ही डलता है। डेढ़ बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं नींबू का रस डाल रही हूँ। खट्टापन भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अगर आपको कम पसंद है तो कम और इससे भी ज़्यादा पसंद है तो इससे भी ज़्यादा। अभी हम यहाँ पे डाल देंगे दो छोटी चम्मच सरसों का तेल। अब बिहारी रेसिपी है ना तो सरसों का तेल मैंडेटरी तो होगा ही। अब सभी चीज़ों को हम यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले मैं यहाँ पे स्पून से मिक्स कर रही थी लेकिन वो अच्छे से हो नहीं रहा था। फिर मैंने यहाँ पे बोला चलो देसी खाना है तो देसी स्टाइल में बिल्कुल बनेगा। हाथों से बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और अभी ना यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिक्स करेंगे। मतलब आपको यहाँ पे सिर्फ बस तीन से चार बड़े चम्मच पानी डालना है और उसके बाद इसे मिक्स कर लेना है। उससे क्या होता है ना कि इसमें एक अच्छी बाइंडिंग आ जाती है। चलिए हमारी स्टफिंग भी यहाँ पे रेडी है, तो अब हम चलते हैं Litti बनाने के प्रोसेस में। तो अभी जो हमने सबसे पहले आटा लगा के रेडी किया था ना उसे हम एक बार एक मिनट के लिए फिर से अच्छे से गूंथ लेंगे, मतलब मसल लेना है बस। और उसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे इसकी लोई कट कर लेनी है। तो आप जो रोटी के लिए लोई कट करते हैं ना उससे थोड़ी बड़ी ही कट करें ताकि इसमें जो सत्तू की फीलिंग है ना वो अच्छे से भर सके। तो हम यहाँ पे सारी लोई को सेम प्रोसेस से कट करके और इस तरीके से हाथ पे घुमाते हुए बिल्कुल अच्छे से गोल शेप दे देंगे, तभी हमारी Litti का जो शेप है वो अच्छा आएगा। तो सेम प्रोसेस से यहाँ पे मैंने सारे लोई कट करके रख लिए हैं, आप देख सकते हो। तो चलिए अब हम चलते हैं Litti बनाने के प्रोसेस में। तो अभी हमें क्या करना है कि हम यहाँ पे एक लोई ले लेंगे और बीच में इस तरीके से अंगूठा डाल के दोनों और इसे घुमाते जाएंगे और इसे इस तरीके से एक कटोरी का शेप दे देंगे। जैसे आप कोई भी स्टफिंग वाला पराठा बनाते हो ना, तो आप कैसे करते हो वैसे ही करना है। और अभी हम यहाँ पे डाल देंगे भर के दो चम्मच अपना सत्तू वाला स्टफिंग और उसे हल्के हाथों से बिल्कुल प्रेस करते हुए इस तरीके से हमें अपनी पोटली जैसी बना लेनी है और फिर उसे जो ऊपर वाला पार्ट है ना उसे इस तरीके से चिपका देना है और यहाँ पे इसे इस तरीके से बिल्कुल एक बार अच्छे से फ्लैट कर देना है और यहाँ पे हमारी Litti बनके रेडी है। तो आपने देखा ना कितना इजी है इसे बनाना और खाने में तो पूछो ही मत। तो यहाँ पे हमारी एक Litti बन के रेडी है, तो हम इसे प्लेट में रख देते हैं और सेम प्रोसेस से हम सारी लिट्टियाँ बना के रेडी कर लेंगे। तो आपको जितनी भी ज़रूरत हो आप उतनी Litti बना के रेडी कर लें। तो चलिए यहाँ पे मैंने छः से सात Litti बना के रेडी कर लिए। अब हम चलेंगे इसे सेकने के प्रोसेस में और साइड बाय साइड आप और लिट्टियाँ रेडी करते रहें। तो अभी हमने यहाँ पे एक तवा ले लिया, इसे अच्छे से गर्म कर लिया। अब हम क्या करेंगे कि इसे बिल्कुल अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर देंगे, मतलब बहुत ही हल्का सा ऑयल वन बाई फोर छोटी चम्मच और वन बाई थ्री छोटी चम्मच काफ़ी होगा। उसे बिल्कुल अच्छे से तवे को ग्रीस कर लेना है ताकि जब हम इस पर Litti डालें तो वो चिपके नहीं। फ्लेम को लो टू मीडियम कर देना है और अपनी Litti को लो टू मीडियम फ्लेम पे ही सेकना है। तो हम इसे तवे पे बना रहे हैं क्योंकि क्या होता है ना कि जो ऑथेंटिक होता है ना उसमें क्या होता है, जनरली ठंड के मौसम में बनती है। वैसे तो बिहार में ऐसे भी बनती है लेकिन ठंड के मौसम में ज़्यादा बनती है क्योंकि वो कोयले वाला आग होता है। लेकिन अब बाहर रहते हैं तो कहाँ से कोयले वाला आग मिलने का वो होगा, नहीं हो पाएगा ना। तो हम क्या करेंगे कि पहले इसे तवे पे सेकेंगे और फिर इसे हल्का सा आग पे सेक लेंगे। तो यहाँ पे इसे कवर करके हमें बिल्कुल अच्छे से सेक लेना है तीन से चार मिनट। जब तक हमारा Litti सिक रहा है चलिए हम भरते की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने बैंगन ले लिया है, उसमें लहसुन की कुछ कलियाँ को अच्छे से गाँठ दिया है और यहाँ पे हम क्या करेंगे कि बैंगन और टमाटर के ऊपर हल्का सा ऑयल लगा देंगे ताकि इससे जो बाद में इसका छिलका है ना ये लगाने में हमें ईजी हो। और अभी हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। इसे चारों तरफ से बिल्कुल अच्छे से कुक कर लेना है। यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुके हैं तो अभी हम ढक्कन हटाएंगे और सभी Litti के ऊपर हल्का हल्का ऑयल लगा देंगे और उसके बाद इसे अच्छे से पलट लेंगे और सेम प्रोसेस से दूसरे साइड भी अच्छे से कुक कर लेंगे। दूसरे साइड भी हम इसे कवर करके ही कुक करेंगे। दूसरे साइड भी कुक करते हुए यहाँ पे मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो अभी मैंने ढक्कन हटाया और आप देख सकते हो कि हमारी Litti बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुकी है। अभी हम इसे आग पे भी सेकेंगे। तो अब आप क्या करें कि सारे Litti को आराम से एक प्लेट में निकाल लें। और अभी मैंने यहाँ पे किस तरीके का छन्नी ले लिया है आप देख सकते हो। तो अब हमें क्या करना है कि अपनी Litti को आग पे सेक लेना है ताकि इसके अंदर जो स्मोकी फ्लेवर है ना वो आ जाए। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे ज़्यादा देर नहीं, बस एक से डेढ़ मिनट ही सेकना है, उतना ही काफ़ी होगा।
इसे यहाँ पे हल्का हल्का इस तरीके से ना घुमा के भी सेक ले ताकि जिसका साइड वाला पार्ट है ना वो भी अच्छे से सिक जाए। हमारी Litti अच्छे से सिक जाएगी तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको सारी सिकी हुई Litti इसी तरीके से Litti को सेक लेना है और उसे प्लेट में रखते जाना है।
तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो बैंगन है वो बिल्कुल अच्छे से और टमाटर भी है वो बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुका है। आप इसे एक चाकू की हेल्प से चेक कर सकते हो। अगर आपका चाकू बैंगन और टमाटर दोनों में बिल्कुल अच्छे से गथ जाए अंदर तक, आप देख सकते हो कि पूरा इस पार से उस पार निकल जा रहा है। इसका मतलब कि हमारा टमाटर और बैंगन बिल्कुल अच्छे से अंदर तक कुक हो गया है। चलिए अब हम इसका छिलका हटा लेते हैं। तो आप देख रहे हो ना कि कितनी आसानी से इसका छिलका निकल रहा है। इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने पहले ही इसे इस पर ऑयल लगा दिया था, इसीलिए बहुत ही ईजिली निकल जाता है। तो अभी जो मैंने साइड में एक बाउल लिया है ना, उसमें हम ब्लैक वाले छिलके को रख देंगे और फिर उसे बाद में फेंक देंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे हाथों की हेल्प से टमाटर का छिलका निकाल रही हूँ, सेम प्रोसेस से हमें बैंगन का भी छिलका निकाल लेना है। जो ब्लैक वाला है ना वो मतलब जो ऊपर से जला हुआ टाइप का है वो निकाल लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैंने बैंगन और टमाटर दोनों का छिलका निकाल लिया है। तो अभी हमें क्या करना है, इसे मैश करना है। तो मैं पहले से ना चाकू की हेल्प से थोड़ा थोड़ा पीसेस में कट कर ले रही हूँ। आप हाथ से भी कर सकते हो और हाथ से थोड़ा ज़्यादा मेहनत लगेगा। अगर आपके पास पोटैटो मैशर है ना तो आप उससे करें, बहुत ही ईजिली हो जाता है।
चोखा को हम यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से हाथों से मैश कर लेंगे। चोखा यहाँ पे हमारा अच्छे से मैश हो गया है।
अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटे साइज़ का कटा हुआ प्याज, इसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। इसी के साथ डाल देंगे थोड़े से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ती और थोड़ी सी हरी मिर्च। और उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और बिहारी चोखा है ना तो सरसों का तेल कैसे नहीं जाएगा, तो हम यहाँ पे डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। अगर आपको सरसों के तेल से प्रॉब्लम है तो आप क्या करो कि उसे पहले अच्छे से गर्म कर लो और फिर हल्का ठंडा करके इसमें डाल दो तो उसका स्मेल नहीं आएगा। और अभी हम यहाँ पे डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नींबू का रस। तो यहाँ पे जो खटाई है वो आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और उसके बाद हमें सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना। और यहाँ पे हमारा बहुत ही टेस्टी बिहारी बैंगन का चोखा बनके रेडी है।
चलिए यहाँ पे हमारी सारी Litti भी बन के रेडी है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक एक करके इसको घी में डिप करेंगे। I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे, मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन पे भी क्लिक कर दे ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सारे Litti को मैंने अच्छे से घी में डिप कर लिया है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं और उसके बाद अपनी बहुत ही सुपर टेस्टी Bihari litti chokha enjoy करेंगे। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें और आप मुझे इंस्टा और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो प्लेट में मैं यहाँ पे सबसे पहले डाल दे रही हूँ Litti. तो मैंने यहाँ पे चार Litti डाला है। इसी के साथ हम यहाँ पे डाल देंगे अपना ऑथेंटिक बैगन और टमाटर का चोखा, मतलब बेसिकली ये बैगन का ही चोखा होता है। बिहारी खाना है तो यहाँ पे प्याज तो जाएगा ही। और इसी के साथ हम यहाँ पे डाल देंगे दो हरी मिर्च और यहाँ पे हमारी बहुत ही टेस्टी थाली बनके रेडी है।
बहुत ही खस्ता बन के रेडी हुई है, जैसे मार्केट में मिलती है ना वैसे ही। तो मैं यहाँ पे आपको तोड़ के भी दिखा दे रही हूँ। आप देखो इसके अंदर स्टफिंग भी बिल्कुल अच्छे से भरी है। तो see you in my next blog, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।